हाल ही में दोस्तों एक अपडेट निकल कर आई है कि होंडा कंपनी अपनी एक मिड रेंज SUV को भारतीय बाजार में लॉन्च करने जा रही है और इसकी लीक्स भी सामने निकल कर आई है, इसलिए आप वीडियो को एंड तक देखिए ताकि आपको इस कार की इमेजेस और सारी इन्फॉर्मेशन इस वीडियो में पता लग जाए। यहाँ पर दोस्तों अगर इस कार के लुक्स को देखें तो लुक्स इस कार का बहुत ही शानदार है। इस कार के आने से सेल्टॉस और क्रेटा का जो मार्केट है वो यहाँ पर पूरी तरीके से डाउन होने वाला है। अगर आप इस कार की साइड इमेज की लीक्स को देखोगे तो साइड से इस कार की जो कट्स एंड क्रीज लाइन्स है वो बहुत ही अच्छी है। कार एकदम बोल्ड दिखती है। अगर आप सामने से देखोगे, सामने का जो बॉडी टाइप है वो भी इस कार का बहुत ही अच्छा है। ऊपर आपको एलईडी डीआरएल मिलते हैं, नीचे आपको एलईडी इंडिकेटर्स मिल जाते हैं और सेंटर में आपको यहाँ पर कॉर्नर पर एलईडी हेडलाइट्स इस कार में अवेलेबल कर दी जाती है। और जो ग्रिल का डिज़ाइन है वो भी बहुत ही अच्छा है। मतलब ओवरऑल जो सामने का लुक्स है वो इस कार का बहुत ही सिंपल और बहुत ही प्यारा लगता है। वहीं अगर आप इस कार के पीछे के लुक्स को देखोगे तो पीछे से भी कार देखने में बहुत ही अच्छी लगती है। आपको एलईडी टेल लाइट मिलती है और एलईडी इंडिकेटर्स मिल जाते हैं। पीछे एकदम बोल्ड और मस्कुलर फील आपको यहाँ पर पीछे के लुक से भी देखने को मिल जाता है। अगर इस कार के दोस्तों अलॉय व्हील्स की बात करें तो आपको टॉप मॉडल में 16 इंचेस के अलॉय व्हील्स मिलेंगे और अगर आप बेस मॉडल की तरफ जाते हो तो आपको 15 इंच के अलॉय व्हील्स इस कार में देखने को मिलेंगे। यहाँ पर दोस्तों बात करें इस कार के इंजन की तो दोस्तों इस कार में आपको दो इंजन देखने को मिलेंगे। पहला आपको मिलता है 1.5 लीटर का टर्बो चार्ज पेट्रोल इंजन, जिसमें आपको 190 bhp की पावर और 240 न्यूटन मीटर का टॉर्क देखने को मिलेगा। वहीं दूसरा इंजन आपको मिलेगा 1.5 लीटर का डीजल इंजन, जिसमें आपको 160 bhp की पावर और 270 न्यूटन मीटर का टॉर्क मिलेगा। इन दोनों में ही इंजन में आपको 6 स्पीड का मैनुअल ट्रांसमिशन और 6 स्पीड का ऑटोमेटिक ट्रांसमिशन देखने को मिल जाता है। यहाँ पर इस कार के फीचर्स की बात करें तो फीचर्स इस कार में आपको ढेर सारे देखने को मिलने वाले हैं, जैसे कि 360 डिग्री कैमरा। और दोस्तों यहाँ पर बेस्ट पार्ट ये है कि इस कार में आपको दो पैनोरामिक सनरूफ देखने को मिलते हैं। अगर आप इमेज को थोड़ा क्लोज करके देखोगे, मतलब थोड़ा जूम करके देखोगे, तो आपको स्प्लिट पार्ट में सनरूफ देखने को मिलता है। इसका मतलब ड्राइवर अपने हिसाब से उसका सनरूफ कंट्रोल कर सकता है और पैसेंजर अपने हिसाब से उसका सनरूफ कंट्रोल कर सकता है, जो कि बहुत ही अच्छी चीज़ है। एडैस सेंसर्स भी आपको इस कार में मिलते हैं, जो आजकल ट्रेंड बन चुका है और इस कार में आपको एडैस सेंसर भी देखने को मिलने वाले हैं। Dual climate control, 10 inch का TFT infotainment system मिलेगा, जिसमें आप एप्पल कारप्ले और एंड्रॉयड ऑटो को यूज़ कर सकते हो। एम्बिएंट लाइट्स, 12.3 इंच का TFT instrument console भी आपको मिलेगा, जिसकी जो विजिबिलिटी वो बहुत ही अच्छी है और इसमें आपको कुछ राइडिंग मोड्स भी मिल जाएंगे। तो ओवरऑल आपको इंटीरियर जो इस कार का वो एकदम बेहतरीन ही देखने को मिलने वाला है। आप पांच लोग आराम से कंफर्टेबल तरीके से बैठकर राइड कर सकते हो। वेंटिलेटेड सीट्स आपको यहाँ पर देखने को मिलेगी, 7 वे एडजस्टेबल ड्राइवर सीट भी मिलती है, rear AC vents, wireless charging. तो फीचर्स के मामले में कोई भी कंजूसी यहाँ पर होंडा कंपनी ने नहीं की है। आपको एकदम टॉप नॉच फीचर्स इस कार में देखने को मिलने वाले हैं। सेफ्टी फीचर्स की बात करें, जो आजकल फर्स्ट प्रायोरिटी लोगों की हो चुकी है और सेफ्टी तो कार में तगड़ी होनी ही चाहिए। इस कार में दोस्तों आपको 6 एयरबैग्स मिलेंगे, EBD, emergency brake assist, ABS, hill assist control, cruise control, rear parking sensors और चाइल्ड सेफ्टी लॉक भी आपको इस कार में देखने को मिलता है। जो लुक्स है वो बहुत ही शानदार है, आपके सामने लुक्स निकल के आ चुका है। मैंने यहाँ पर आपके सामने लीक्ड इमेजेस भी रख दी है, फीचर्स भी आपके सामने डिस्कस कर दिया है, सेफ्टी फीचर्स भी आपको बता दिया है, इंजन भी आपको बता दिया है। ओवरऑल कार में आपको सारी ही चीज़ें अच्छी मिलती है। तो कह सकता हूँ कि हाँ, क्रेटा और सेल्टोस से काफ़ी तगड़ा राइवल ये कार करने वाली है। अब अगर बात करें इस कार की प्राइसिंग की, जो कि इसका बेस्ट पार्ट है, प्राइस भी इस कार का अच्छा खासा है। दस लाख रुपए से ये कार स्टार्ट होगी और इसका जो टॉप मॉडल है वो तकरीबन सत्रह लाख रुपए तक जाएगा। तो अगर आपको एकदम नई फ्रेश कार चाहिए तो आप थोड़ा सा वेट कर लीजिए, काफ़ी कम दाम में आपको एक बहुत ही अच्छी कार होंडा कंपनी यहाँ पर लेकर आने वाला है। और अगर बात करें कि ये कार कब तक लॉन्च हो जाएगी, तो चार से पाँच महीनों के अंदर होंडा कंपनी इस कार को लॉन्च कर देगी। तो अगर आप कार लेने का प्लान कर रहे हो या फिर कोई एक मिड रेंज SUV को बुक करे आए हो तो आप अपनी बुकिंग कैंसिल कर दो, क्योंकि एक बहुत ही शानदार SUV भारतीय बाजार में लॉन्च होने वाली है। बाकी दोस्तों आप कमेंट करके बताओ कि अगर ये कार लॉन्च होती है तो क्या आप इस कार को लेना पसंद करोगे और क्या कुछ चीज़ें आपको इस कार में पसंद आई है लीक्ड इमेजेस को देखकर। तो उम्मीद है कि आप सभी को ये वीडियो पसंद आई होगी और अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो इसको लाइक करो, शेयर करो और अगर आप मेरे चैनल पर नए आए हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा दो, क्योंकि मैं आप लोगों के लिए ऐसी ही वीडियोस लाता रहता हूँ। अभी के लिए thanks, till then wait for my new upcoming videos.